Hello students, O2 IAS Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम है ज्योति कौशल और हम कवर कर रहे हैं नायब तहसीलदार के लिए Current Affairs. तो रिसेंटली हम जनवरी और फरवरी 2022 के Current Affairs कवर कर रहे हैं। इससे पहले के जो मंथ्स के करंट अफेयर हैं वो हमारे कवर हो चुके हैं। तो आज हम जो कवर करने वाले हैं वो है इन्वायरमेंट सेक्शन। तो अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी O2 IAS Academy की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर जाकर आप अगर स्टोर सेक्शन में जाएंगे तो आपको अलग-अलग कोर्सेज मिलेंगे। यहाँ पर एक एनटी का कोर्स भी अवेलेबल है, जहाँ पर आप अगर कंटेंट सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पर करंट अफेयर का जो सेक्शन है वहाँ पर आपको इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो मिल जाएगी। ऐसे ही स्टोर सेक्शन के अंदर एक एनटी का पावर पैक भी है, जिसके अंदर आप, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे, अलग-अलग मॉक टेस्ट्स मिलेंगे, तो आप इन सबको जाकर प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हम अपनी आज की न्यूज़ से, जो इन्वायरमेंट की न्यूज़ है। तो रिसेंटली जो गांधी सागर डैम है अभी वो न्यूज़ में था, क्योंकि जो कैग की रिपोर्ट आई थी उन्होंने बोला कि गांधी सागर डैम को अभी रिपेयर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आपने याद रखना है कि जो गांधी सागर डैम है वो चंबल रिवर के ऊपर लोकेटेड है। चंबल रिवर जो है वो विंध्यन रेंजेस से निकलती है। तीन स्टेट्स को ये कवर करती है। कौन कौन सी? मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया और उत्तर प्रदेश हो गया। Then is Vindhyan ranges से भी ये मध्य प्रदेश के मंदसौर डिस्ट्रिक्ट से निकलती है। ये मैंने आपको बताया कि ये तीन स्टेट्स को कवर करती है, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। बाकी जो चंबल रिवर है वो यमुना की ट्रिब्यूटरी है और आपको पता है कि जो यमुना है वो गंगा की ट्रिब्यूटरी है। ठीक है, जो चंबल रिवर है यमुना को इटावा डिस्ट्रिक्ट में जाकर ज्वाइन करती है। अगर मैं चंबल रिवर की ट्रिब्यूटरीज की बात करूं तो यहाँ पर तीन रिवर्स आप देख सकते हो। एक लेफ्ट हैंड ट्रिब्यूटरी है बानस, राइट हैंड ट्रिब्यूटरी है काली सिंध और पार्वती, ये चंबल की ट्रिब्यूटरी है। अब चंबल रिवर के ऊपर गांधी सागर डैम के अलावा तीन और डैम्स अवेलेबल हैं। कौन-कौन से? राणा प्रताप सागर डैम, जवाहर सागर डैम और कोटा बैराज। क्योंकि जो चंबल रिवर है वो तीन स्टेट से होकर गुजरती है, तो इन तीनों स्टेट्स की जो बाउंड्री है वहां पर एक सेंचुरी लोकेटेड है जिसका नाम है नेशनल चंबल सेंचुरी। तो इस सेंचुरी के अंदर आपको अलग-अलग स्पीशीज पाई जाएंगी, जैसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड घड़ियाल्स हो गया, then is Ganga river dolphin भी यहीं पर पाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ब्लू बुल के बारे में। तो रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि जो बिहार गवर्नमेंट है उन्होंने ये बोला कि हम ब्लू बुल को अब कल नहीं करेंगे, उनको हम, हम स्टरीलाइज करेंगे। स्टरीलाइज का मतलब है कि बेसिकली ताकि ये अपनी जो नेक्स्ट जनरेशन है वो प्रोड्यूस ना कर सकें और इनकी जो पॉपुलेशन है उसको हम कंट्रोल कर सकें। आपने इसका कंजर्वेशन स्टेटस जो है आईयूसीएन का वो याद रखना है कि ये लीस्ट कंसर्न की कैटेगरी में आता है। Then is wild life protection act के शेड्यूल 3 में आता है। अगर मैं ब्लू बुल की बात करूं कि ये कौन-कौन से रीजन्स में पाया जाता है तो नेपाल, इंडिया और पाकिस्तान वाले रीजन्स में ये पाए जाते हैं। ज़्यादातर आपने सुना होगा फार्मर्स को कि नील गाय आ गई है और पूरी की पूरी जो क्रॉप्स है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है, तो बेसिकली ये ब्लू बुल वही है। अगर मैं इनके हैबिटेट की बात करूं तो ये ज़्यादा डेंस फॉरेस्ट में नहीं रहते हैं, ज़्यादातर जो ग्रास लैंड्स हो गया, स्क्रब लैंड्स हो गया, ऐसे एरियाज में जो ब्लू बुल्स हैं वो पाए जाते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं एक्वामेशन के बारे में। तो रिसेंटली एक साउथ अफ्रीका के एक्टिविस्ट हैं जिसका नाम है डेस्मोंड टूटू जी, तो इनकी डेथ हुई थी। तो इनका जो क्रिमेशन है वो बेसिकली फायर के द्वारा नहीं हुआ है, पानी से हुआ है। तो एक्वामेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर जो बॉडी का क्रिमेशन होता है वो हम पानी और स्ट्रॉन्ग एल्कली को यूज़ करके करते हैं। एक चैम्बर के अंदर हम डेड बॉडी को डाल देते हैं और उसके अंदर पानी और एल्कली का जो मिक्सचर है उसको मेंटेन करते हैं, कुछ प्रेशर मेंटेन करते हैं और कुछ टेम्परेचर को मेंटेन करके जो बॉडी है उसके जितना भी मटेरियल है, ठीक है, जो बॉडी आपको पता ही होगा कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस और सल्फर और नाइट्रोजन, इन सबसे मिलके बनी होती है। तो जितने भी ये सारे मटेरियल्स हैं वो क्या हो जाते हैं, कॉम्प्लेक्स मटेरियल से सिंपल मटेरियल में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो रिसेंटली एक्वामेशन के थ्रू ही इनका अभी क्रिमेशन किया गया था, इसी वजह से ये न्यूज़ में था। तो इन्वायरमेंट की न्यूज़ में मैं आपको इसलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि बेसिकली इससे जो इन्वायरमेंट का पोल्यूशन है वो बहुत ज़्यादा कम होता है एज कंपेयर टू अगर फायर से क्रिमेशन किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो स्पॉट बिल्ड पेलिकन्स है, रिसेंटली ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि आंध्र प्रदेश का एक बर्ड एरिया है, वहां पर इन बर्ड्स को एक नीमाटोड इन्फेस्टेशन हो गई है। नीमाटोड इन्फेस्टेशन का मतलब ये होता है कि नीमाटोड एक ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि इनकी बॉडी के अंदर जाकर रिजाइड करने लग जाते हैं। अब जाकर जब वो वर्म्स इनकी बॉडी के अंदर रिजाइड करेंगे तो इनकी डेथ हो जाएगी, ठीक है, तो इनकी मास मोर्टेलिटी पाई गई है। तो अगर मैं स्पॉट बिल्ड पेलिकन्स के बारे में बात करूं तो इनकी जो अपर मैंडिबल वाला रीजन है, क्योंकि उसके ऊपर स्पॉट्स अवेलेबल हैं तो इसीलिए इनका ऐसा नाम है। देन इज ये ब्रीडिंग रीजन्स में अलग अलग रीजन्स में पाए जाते हैं, जैसे कि पेनिनसुलर इंडिया हो गया, श्रीलंका हो गया और कंबोडिया हो गया। तो ब्रीडिंग सीजन्स आपको पता ही है कि उस टाइम पे ये जो स्पीशीज़ हैं अपनी नेक्स्ट जनरेशन को प्रोड्यूस करती हैं। अदरवाइज अगर मैं नॉन ब्रीडिंग सीजन्स की बात करूं तो ये अलग अलग रीजन में पाई जाती हैं, जैसे नेपाल हो गया, म्यांमार, थाईलैंड, लाओस, वियतनाम हो गया, ठीक है, इन रीजन्स में पाई जाती हैं। आईयूसीएन स्टेटस आपने याद रखना है कि स्पॉट बिल्ड पेलिकन्स का आईयूसीएन स्टेटस नियर थ्रेटेंड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल फोर में लोकेटेड है। देन इज इनके सर्वाइवल को बहुत ज़्यादा थ्रेट है, जैसे इनका जो हैबिटेट है वो लॉस हो जाता है अगर डिफॉरेस्टेशन कर दिया, हंटिंग कर दिया, अगर बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो गया तो इनकी वजह से भी इनके घर जो है वो उजड़ जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखनी है। नेक्स्ट न्यूज़ है आपकी रेड सैंडर्स के बारे में। तो रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी ये इंडेंजर्ड कैटेगरी में इसको डाल दिया गया है, आईयूसीएन की इंडेंजर्ड कैटेगरी में। तो इससे पहले ये नियर थ्रेटेंड की कैटेगरी में था। अब आपको पता ही होगा कि जो नई मूवी आई है पुष्पा, तो वो मूवी इसी के ऊपर बेस्ड है। इसके अंदर बताया गया है कि जो रेड सैंडलवुड है तो उसकी स्मगलिंग कैसे होती है। आपको पता होगा कि ये जो स्पीशीज़ है कहाँ पर पाई जाती है, आंध्र प्रदेश के जो शेषचलम के फॉरेस्ट्स हैं वहाँ पर ये स्पीशीज़ पाई जाती हैं, आपने ये याद रखना है। देन इज इसकी आईयूसीएन कैटेगरी को याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मिस केरला के बारे में। तो रिसेंटली जो मिस केरला है एक ऐसी फिश की स्पीशीज़ है जिसको अभी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में डाला गया है।
तो अगर मैं मिस केरला की बात करूं, इसको हम डेनिसन बाब भी कहते हैं। देन इज़ ये सिर्फ केरला में नहीं पाई जाती, केरला और कर्नाटका दोनों में ये पाई जाती है। आपने इसका आईयूसीएन स्टेटस याद रखना है, दैट इज़ इंडेंजर्ड की कैटेगरी में आता है। अदरवाइज जो फ्रेश वाटर रिवर्स वगैरह होते हैं उनके अंदर ये जो स्पीशीज़ है वो पाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेप्टीमरेंथस के बारे में। तो recently Nicobar group of islands के ऊपर एक नई ऐसी जीनस पाई गई है जो कि पैरासिटिक फ्लावरिंग प्लांट की तरह बिहेव करती है। पैरासिटिक फ्लावरिंग प्लांट का मतलब ये है कि पहली बात तो ये एक फ्लावरिंग प्लांट है, दूसरी बात ये पैरासिटिक इन नेचर है। इसका मतलब ये जो अपना न्यूट्रिशन लेता है ये किसी भी होस्ट के ऊपर रहकर, ऐसा होस्ट जो लिविंग होस्ट है उसके ऊपर रहकर ये अपना न्यूट्रिशन लेता है। तो उसी तरीके से इसकी जो फ्लावरिंग प्लांट है इसके अंदर कुछ मॉडिफिकेशंस आ जाती हैं, जैसे इसकी जो रूट्स और स्टेम है एक तरह से बुरी तरह से जो होस्ट ऑर्गेनिज्म है उसके ऊपर फैल जाएंगी और उसके ऊपर फैल के वो वहाँ से अपना जो न्यूट्रिशन है वो एक्सट्रैक्ट कर सकता है। अदरवाइज ये जो पैरासिटिक प्लांट है वो बर्ड्स के खाने की तरह भी एक्ट करता है, दैट मीन्स जो बर्ड्स हैं वो इस खाने को ही खाते हैं। देन इज़ ये जो पैरासिटिक प्लांट है एक और प्लांट स्पीशीज़ के ऊपर पाया जाता है जिसका नाम है हॉर्स फील्डिया ग्लैब्रा वाब। नेक्स्ट हम बात करते हैं कोआलास के बारे में। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि ऑस्ट्रेलिया ने कोआलास को अभी इंडेंजर्ड की कैटेगरी में डाल दिया है। आपको पता ही होगा कि ऑस्ट्रेलिया में फॉरेस्ट फायर्स वगैरह हुई थी, तो उस वजह से जो कोआलास हैं उनके जो हैबिटेट हैं वो बहुत ज़्यादा लॉस्ट हुए थे, तो इस वजह से कोआलास को इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाल दिया है। अदरवाइज अगर मैं कोआलास की बात करूं तो वो आर्बोरियल स्पीशीज़ है, दैट मीन्स ऐसी स्पीशीज़ जो पेड़ पर रहती हैं। ज़्यादातर ये जो स्पीशीज़ हैं यूकेलिप्टस के ऊपर पाई जाती हैं। देन इज़ ये एक मार्सुपियल स्पीशीज़ है। मार्सुपियल स्पीशीज़ का मतलब ये होता है कि ऐसी स्पीशीज़ जिनके पाउच अवेलेबल होते हैं, एक तरह से पाउच्ड मैमल्स हम इसको कहते हैं, और इनकी जो प्रोजेनी होती है वो पाउच के अंदर ही रहती हैं और इनकी जो प्रोजेनी की न्यूट्रिशन होता है वहाँ से वो उनको फीड करते हैं। देन इज़ अगर मैं कोआलास की पॉपुलेशन की बात करूँ तो सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है, अदरवाइज साउथ अमेरिका में भी कोआलास जो है वो पाए जाते हैं। इससे पहले जो आईयूसीएन स्टेटस था कोआलास का तो वो क्या था, वल्नरेबल था। तो ये कुछ चीज़ें आपने कोआलास के बारे में याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो इंडोनेशिया है उन्होंने अपनी जो एक तरह से कैपिटल सिटी है उसको रीलोकेट करने की बात करी है। इससे पहले जो इंडोनेशिया की कैपिटल सिटी थी वो थी जकार्ता में, जो कि जावा आइलैंड के ऊपर लोकेटेड है। देन इज़ उन्होंने बोला क्योंकि राइजिंग सी लेवल की वजह से ये जो आइलैंड है वो बहुत ज़्यादा एक तरह से डूबता जा रहा है, इस वजह से उन्होंने बोला कि हम अपनी जो कैपिटल है उसको शिफ्ट करेंगे। कहाँ पर शिफ्ट करेंगे? बोर्नियो आइलैंड के ऊपर ईस्ट कालीमंतन वाला रीजन है, वहाँ पर एक नुसंतरा है, तो वहाँ पर ये अपनी जो कैपिटल है इसको शिफ्ट कर रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्वैम्प डियर के बारे में। तो जो स्वैम्प डियर है वो रिसेंटली असम का जो काजीरंगा नेशनल पार्क है उनमें इसकी जो पॉपुलेशन है वो बहुत ज़्यादा कम हो गई है, तो इस वजह से ये न्यूज़ में था। अदरवाइज जो स्वैम्प डियर है वो साउथ एशिया के अलावा बाकी सारे रीजन्स में एक्सटिंक्ट है, मतलब सिर्फ साउथ एशिया वाले रीजन में ही पाए जाते हैं।
इनकी तीन कैटेगरीज हैं, जैसे एक वेस्टर्न स्वैम्प डियर हो गया, सदर्न स्वैम्प डियर हो गया, then is eastern swamp deer हो गया, जो अलग अलग रीजन्स में पाया जाता है। जैसे कि ईस्टर्न स्वैम्प डियर जो है वो काजीरंगा नेशनल पार्क वाले रीजन में, असम वाले रीजन में पाया जाता है और रैंग नेशनल पार्क में भी ये पाया जाता है। Then is a south southern जो स्वैम्प डियर है वो हमारे सेंट्रल और नॉर्थ इंडिया वाले रीजन में पाया जाता है। जो वेस्टर्न स्वैम्प डियर है वो नेपाल वाले रीजन में पाया जाता है। इसका आईयूसीएन स्टेटस आपने याद रखना है कि ये वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर आता है। Then is wild life protection act के शेड्यूल वन इसको बेसिकली स्टेटस दिया गया है, ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो नजफगढ़ झील है रिसेंटली, इसके ऊपर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन के द्वारा जो ह्यूमन की एक्टिविटीज़ हैं उनको रेगुलेट किया गया है। वो इसीलिए रेगुलेट किया गया है क्योंकि एक तरह से ये जो झील है वो ब्रीडिंग ग्राउंड है अलग अलग माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे इजिप्शियन वल्चर हो गया, सारस क्रेन हो गया, तो ये सारी जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं वो इस झील पर आती हैं और यही एक तरह से ब्रीडिंग ग्राउंड की तरह बिहेव करता है। अगर यहाँ पर ह्यूमन एक्टिविटीज़ होंगी तो उसकी वजह से उनकी जो ब्रीडिंग ग्राउंड होगा या फिर हैबिटेट जो होगी उनकी लॉस्ट हो जाएगी और उस वजह से उनकी जो पॉपुलेशन हो सकती है वो कम हो सकती है। इस वजह से जो वेटलैंड रूल्स हैं उसके द्वारा इनके ऊपर कुछ रेगुलेटरी एक्टिविटीज़ लगाई गई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो नजफगढ़ झील है, बेसिकली बर्ड सेंचुरी है, वो कहाँ पर लोकेटेड है? साउथ वेस्ट दिल्ली वाले रीजन में ये लोकेटेड है, हरियाणा वाले रीजन में ये लाई करता है, ठीक है, ये याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो केरला है उन्होंने अभी दो फंजाई की स्पीशीज़ को रिकॉग्नाइज किया है जो कि कोकोनट के जो पेड़ हैं उनको एक तरह से हानि पहुंचा रही है। तो कोकोनट की जो स्टेम है उसके ऊपर एक डिजीज़ कर देती है जिसको हम कोकोनट स्टेम रॉट डिजीज़ कहते हैं। तो वो दो फंगस कौन कौन सी है, एक है गैनोडर्मा कैरोलेंसे और दूसरी है गैनोडर्मा स्यूडो एपलेंटम। तो ये जो दोनों फंगस की स्पीशीज़ हैं ये कोकोनट के पेड़ों को खराब करेंगी। तो अगर एक बार ये रॉट डिजीज़ कोकोनट के पेड़ों को हो जाए तो उस टाइम पे ये जो पेड़ है वो इस डिजीज़ से बहुत डिफिकल्ट हो जाता है उस डिजीज़ से उभरना, ठीक है, तो उभर नहीं पाते वो। तो इस डिजीज़ के अंदर अलग अलग सिम्टम्स दिखते हैं, जैसे डिस्कलरेशन हो जाता है स्टेम्स का और लीव्स का, और उनकी रॉटिंग होनी भी शुरू हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो केरला है उनको रिसेंटली अपनी पहली साइंटिफिक बर्ड एटलस मिली है। बेसिकली जो केरला बर्ड एटलस है उसके अंदर अलग अलग सर्वेस किए गए थे 2015 से लेके 20 तक। इस सर ये जो सर्वे हैं अलग अलग मंथ्स के अंदर हुए थे, जैसे जुलाई टू सितंबर हो गया, जनवरी टू मार्च हो गया। इस सर्वे के अंदर उन्होंने ये पाया कि जो केरला वाला रीजन है वहाँ पर अलग अलग रीजन में कौन कौन सी ज़्यादा बर्ड्स पाई जाती हैं। तो इस सर्वे के अंदर उन्होंने ये पाया कि इस केरला स्टेट के अंदर कौन से रीजन में कौन सी बर्ड्स पाई जाती हैं, अलग अलग स्पीशीज़ की बर्ड पाई जाती हैं। फॉर एग्जांपल उन्होंने बताया कि ड्राई सीजन के अंदर ज़्यादा स्पीशीज़ हैं बर्ड्स की as compare to wet season. Then is उन्होंने ये बताया कि जो नॉर्दर्न और सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स हैं वहाँ पर जो स्पीशीज़ की रिचनेस है, that means जो नंबर ऑफ बर्ड्स हैं वो ज़्यादा पाई जाती हैं एज कंपेयर टू जो सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स हैं। इन द सेम वे जो स्पीशीज़ इवननेस है, that means एक नंबर ऑफ जो स्पीशीज़ है वो कितनी ज़्यादा पाई जाती हैं, तो वो भी उन्होंने देखा कि नॉर्दर्न और सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट्स में ज़्यादा पाई जा रही हैं। So that is all for today. यहाँ तक आपके जो इन्वायरमेंट के जैन और फेब के Current Affairs हैं वो कुछ कवर हो गए हैं। बाकी के जो Current Affairs हैं वो हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। सो I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you so much and have a nice day.